आधा किलोमीटर पहुँचे तो उसने मुझ पर फायर दागा। तो जवाबी कार्रवाई में मैंने भी फायर दागे तो जिसमें मेरे हाथ में दाहिना हाथ में गोली लगी और गोली लगने के बावजूद मैंने उसे खदेड़ के 300 मीटर दो अपराधी को दबोच दिया।
दौड़ाकर तीन अपराध कर्मियों को हथियार सहित गिरफ्तार कर लिया है और काफ़ी मात्रा में जो बैटरी चोरी खोल ली गई थी टावर से उसको बरामद किया गया है कि जो लोग टावर के मेंटेनेंस का काम लेते हैं वही जो है इन लोगों को प्रश्रय देते हैं। इनसे
नमस्कार, मैं हूँ राजन कुमार, आप बने हुए NEWS PR के साथ। देखिए, राजधानी में जब police पर गोली चलती है तो क्या होता है। देखिए, राजधानी पटना के बेऊर थाना अंतर्गत का मामला है, जहां टावर से बैटरी चोरी की सूचना डायल 112 टीम की गाड़ी को मिलती है। मौके पर पहुंचती है तो अपराधी police को देख फायरिंग करना शुरू कर देती है, जिसमें एक दरोगे को गोली लगती है और वह घायल हो जाती है। लेकिन हिम्मत नहीं हारते हैं। देखिए, हिम्मत नहीं हारते हैं, फिर भी 200 से 300 मीटर तक दौड़ा कर अपराधियों का पीछा कर कर धर दबोचते हैं और दो अपराधियों को गिरफ्तार किया जाता है। बेऊर थाना सुबह सुबह पटना के एसएसपी राजीव मिश्रा पहुंचते हैं, वो घायल दरोगा को शाबाशी देते हैं। Patnapolice को कार्य को लेकर सराहनीय किया कि एक अपराधी अगर गोली चलाती है तो पीछे हटने वाले नहीं है। Patnapolice टीम है, पीछा कर कर दो अपराधी को धर दबोचे, बड़ी उपलब्धि है। पटना के सी-, पटना के एसएसपी राजीव मिश्रा ने तारीफ करते हुए कहा कि जो घायल हुए हैं वो शाबाशी के, शाबाशी के पात्र हैं, जो गोली लगने के बावजूद भी 200 से 300 मीटर दौड़कर अपराधियों को धर दबोचा। पिस्टल हाथ में थी, police को डर भी थी, लेकिन डर का, डर को दूर रखते हुए किसी तरह अपराधियों को धर दबोचने में सफल हुए। क्या कुछ करे पटना एसएसपी, जरा सुनिए।
पास police को सूचना मिली थी कि कुछ लोगों द्वारा जो है टावर चोरी, टावर में चोरी, बैटरी चोरी का प्रयास किया जा रहा है और बगल में एक दुकानदार था उसको भी बंधक बना लिया गया था। तो police ने तुरंत जो है सिचुएशन को रिस्पॉन्ड किया और जो हमारे डायल 112 की गाड़ी थी और police स्टेशन से, बेऊर police थाने से लोग पहुंचे। वहां पहुंचने के पश्चात जो अपराधकर्मी थे उन्होंने जो है police के ऊपर गोली चला दी, जिससे हमारे एक सब इंस्पेक्टर जो है उनकी बांह में गोली लगी और जख्मी हो गए। अभी वो स्वस्थ होकर पूरा कर्तव्य पे आ गए। police ने जो है सिचुएशन को बहुत अच्छे तरीके से रिस्पॉन्ड किया और जो अपराधकर्मी थे उनको गोली लगने के बावजूद जो हमारे सब इंस्पेक्टर थे उन्होंने दौड़ाकर तीन अपराधकर्मियों को हथियार सहित गिरफ्तार कर लिया है और काफ़ी मात्रा में जो बैटरी चोरी खोल ली गई थी टावर से उसको बरामद किया गया है। इस संबंध में कुछ अपराधकर्मी जो है घटनास्थल पर उपस्थित थे जो भाग गए, उनकी गिरफ्तारी के लिए सिटी एसपी वेस्ट के नेतृत्व में छापेमारी चल रही है। और जो पुलिसकर्मी इस पूरे ऑपरेशन में शामिल थे उन्होंने बहुत ही बहादुरी का काम किया है। गोली लगने के बावजूद लगभग 300-400 मीटर दौड़ाकर तीन अभियुक्तों को हथियार के साथ गिरफ्तार किया है और उनको निश्चित रूप से इस बहादुरी के लिए हम लोग पुरस्कृत करने की अनुशंसा करेंगे। और हम सभी पुलिसकर्मियों से अनुरोध भी कर देंगे कि police के कर्तव्य में इस तरह के क्षण आते हैं और आप लोग जो है जब भी इस तरह का कोई अवसर आए तो अपने पूरे सचेत मन से निर्णय लें और जो भी सिचुएशन है उसको प्रॉपर तरीके से बहादुरी से रिस्पॉन्ड करें।
क्या ये पेशेवर चोर थे?
जो अभी तक की जो जानकारी मिली है उसमें ये बात आया कि इसमें से कम से कम एक अभियुक्त जो है पहले लगभग एक दशक का उसका बैटरी चोरी का इतिहास रहा है। और इसमें एक और चीज़ हम लोग को जानकारी मिली है कि इसमें कुछ ऐसे लोग जो टावर के मेंटेनेंस में शामिल हैं, वो उनका वो लोग इनसे बैटरी खरीदते हैं और वो लोग भी इसमें पूरी तरह से सम्मिलित हैं। हम लोग फर्दर इस पॉइंट पे इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि जो लोग टावर के मेंटेनेंस का काम लेते हैं वही जो है इन लोगों को प्रश्रय देते हैं, इनसे बैटरी की चोरी करवाते हैं और यही चोरी की बैटरियाँ खरीद के फिर मेंटेनेंस के नाम पे टावर में लगाते हैं। ऐसे कुछ लोगों के विषय में जानकारी मिली है। तो पूरा संगठित तरीके से ये लोग अपराध करते हैं, जिसमें जो आ, टावर मरम्मती के काम में जो लोग काम लगे हुए हैं, जो ऑफिशियली टेंडर वगैरह लेकर या काम करते हैं टावर्स में, उनकी भी रोल आई, उनका भी रोल आया, हम लोग उसको भी इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं।
कल रात में दो बजे के करीब में एक सौ बारह द्वारा सूचना दिया गया था कि कुछ अपराधकर्मी बैटरी चोरी कर रहे हैं और फायर भी कर रहे हैं। इसका सत्यापन के लिए हम लोग थानाध्यक्ष महोदय द्वारा आदेश दिया गया था, तो हम लोग जहां चोरी हो रही थी वहां पर घटनास्थल पर पहुंचे, जिसे police को देखकर अपराधकर्मी द्वारा भागना शुरू किया। भागना शुरू किया तो हमने उसको एक आधा किलोमीटर पहुंचे तो उसने मुझ पर फायर दागा, तो जवाबी कार्रवाई में मैंने भी फायर दागे, तो जिसमें मेरे हाथ में दाहिना हाथ में गोली लगी और गोली लगने के बावजूद मैंने उसे खदेड़ के 300 मीटर दो अपराधी को दबोच दिया।
फिर उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद फिर मेरा टीम पहुंची, सभी लोग और गाड़ी में लाए, जिससे हम लोग थाना पर उनको लाए और मैं अपने इलाज के लिए एडमिट हो गए।